आप सभी को जय मसीह की। मेरे प्रिय भाई बहनों, इस सुंदर सुबह के लिए परमेश्वर को और आपको बहुत बहुत दिल से धन्यवाद करते हैं कि आप मेरे सभी मसीह भाई बहन परमेश्वर के भवन में और परमेश्वर के वचन में आप उपस्थित हो, इसके लिए दिल से आपका बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं। मेरे प्रिय भाई बहनों, इस सुंदर से सुबह के लिए जो परमेश्वर ने आज हमें दिया है, जो आशीष दी है, जो जीवन आज हमें दिया है, एक नया जीवन दिया है और परमेश्वर ने हमारे जीवन में एक नया सूर्य उदय की, एक नई रोशनी, एक नई उम्मीद दी है, इसके लिए परमेश्वर का बहुत बहुत दिल से धन्यवाद करते हैं। मेरे प्रिय भाई बहनों, इस सुंदर सुबह के लिए आप सभी मसीह भाई बहनों से मैं यही कहना चाहूँगा कि सर्वप्रथम परमेश्वर का आदर करें, सम्मान करें, उसके वचन का और प्रभु Yeshu मसीह के लहू का यदि आदर और सम्मान करते हैं, आज हम उसके लहू की कीमत को जानते हैं, तो परमेश्वर हमें हर प्रकार की समस्याओं से, हर प्रकार की बुराइयों से आज परमेश्वर हमें बुलाना चाहता है, अपने पास बुलाना चाहता है। जिस तरीके से हम जानते हैं राजा हिजकिय्याह के जीवन में परमेश्वर ने उसे बुलाया और उसको बहुत लंबी उम्र दी। उसके जीवन में बहुत सारी बीमारियां थी, बहुत सारी दिक्कतें थी, लेकिन आज हमें डरना नहीं है किसी भी बात को लेकर के, क्योंकि हम जानते हैं परमेश्वर कहीं ना कहीं आज हमें किसी न किसी माध्यम से परमेश्वर अपने पास हमें बुलाना चाहता है। परमेश्वर वो हमें सुखी दे-, देखना चाहता है और हमारे जीवन में हर एक एक घटी और कमी को परमेश्वर पूरा करना चाहता है। मेरे प्रियो, आज हमें डरना नहीं है, आज हमें घबराना नहीं है, क्योंकि मेरे बहुत सारे यूथ मसीह भाई बहन हैं, आज वो अपने जीवन को लेकर के बहुत ज़्यादा चिंतित हैं, परेशान हैं, हताश हैं, लेकिन आपको बिल्कुल भी भयभीत होने की आवश्यकता नहीं है। मेरे बहुत सारे मसीह भाई बहन हैं जो हमें व्हाट्सएप के जरिए से, कॉल सेंटर के माध्यम से बात करके हमें बताते हैं, हम उनके लिए दुआ करते हैं, प्रार्थना करते हैं, विनती करते हैं। बहुत सारे लोगों ने अपनी गवाहियों को भेजा है, उनके जीवन में परमेश्वर बड़े-बड़े काम करेगा और बड़ी-बड़ी आशीष देगा। मेरे प्रियो, परमेश्वर का वचन क्या कहता है, परमेश्वर की बुलाहट हम कैसे समझे अपने जीवन में? इस तरीके से राजा हिजकिय्याह ने अपने जीवन में समझा, जिस तरीके से राजा दाऊद ने अपने जीवन में समझा, जिस तरीके से सुलेमान ने अपने जीवन में समझा, बहुत सारे अनेक प्रकार के अब्राहम ने अपने जीवन में समझा और बहुत सारे ऐसे भविष्यवक्ता हुए, बहुत सारे परमेश्वर के बेटे और बेटियां हुए और परमेश्वर के दास भी हुए, क्योंकि प्रभु Yeshu मसीह के आने से, आने से परमेश्वर ने हमें अपना बेटा और बेटियां बनाया है। हालेलुया। तो मेरे प्रियो, यहाँ पे हम जब देखते हैं, वचन को देखते हैं, लिखा गया है यहेजकेल पुस्तक अध्याय दो और वचन नंबर यहाँ पे लिखा है एक में, उसने मुझसे कहा, हे मनुष्य के संतान, अपने पाँव के बल खड़ा हो और मैं तुझसे बातें करूँगा। मेरे प्रियो, यदि आज आप बीमार हैं, आप बहुत सारी समस्याओं में हैं, बहुत सारी चिंताओं में, टेंशन में, तो आपको डरना नहीं है, आपको घबराना नहीं है। सर्वप्रथम आप परमेश्वर के वचन पे विश्वास रखें कि परमेश्वर आपसे भी बातें करेगा और परमेश्वर आपको भी उठा करके खड़ा करेगा। चाहे किसी भी चीज़ में आप डाउन हो चुके हैं, परमेश्वर आपके जीवन में आपको ब्लेसिंग करना चाहता है, वो आपको आशीष देना चाहता है। जिस तरीके से यहाँ पे यहेजकेल के जीवन के बारे में हम बात कर रहे हैं, यहाँ पे देखा जा रहा है कि हे मनुष्य के संतान, अपने पाँव के बल खड़ा हो और मैं तुझसे बातें करूँगा। जैसे ही उसने मुझसे यह कहा, त्यों तो ही आत्मा ने मुझे मुझ में समा करके मुझे पाँव के बल खड़ा कर दिया। हालेलुया।
और जो मुझमें बातें के बातें कराता था और जिस तरीके से मैंने उसकी बातों को सुनी, उसने मुझसे कहा, कहाँ है हे मनुष्य के संतान, मैं तुझे इजरायलियों के पास अर्थात बलवा करने वाली जातियों के पास भेजता हूँ, जिन्होंने मेरे विरुद्ध बलवा किया है। उनके पुरखा और वे भी आज के दिन दिन तक मेरे विरुद्ध अपराध करते चले आए हैं। इस पीढ़ी के लोग जिनके पास मैं तुझे भेजता हूँ वे निर्जल। प्रभु का वचन आज हमारे जीवन में बहुत जरूरी मेरे प्रियो। परमेश्वर हमें किसी न किसी माध्यम से आज परमेश्वर हमारे जीवन में काम दिया है। यदि परमेश्वर ने सुंदर सुबह के लिए आज हमें जीवन दिया है, श्वास दिया है और परमेश्वर हमें खड़ा करता है, हमें आशीष देता है और वो हमें बरकत देता है, क्योंकि हम डरते नहीं हैं, घबराते नहीं, क्योंकि परमेश्वर हमारी मदद करता है और सहायता करता है। जिस तरीके से निर्जल और हटीले हैं, वहाँ के लोग बहुत ज़्यादा परमेश्वर से क्रोध करते थे, इजरायली लोग। लेकिन आजकल के जीवन में ऐसी घटना घटती है, वो हमें देखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आज हमारे जीवन में बहुत सारी चिंताओं का हम सामना करते हैं, बहुत सारी चीज़ों को आज हम देखते हैं कि आज हमारे जीवन में काम सफल नहीं होता। प्रभु मुझे अपने दम पर, अपने काम के दम पर परमेश्वर मैं खड़ा होना चाहता हूँ। कोई अपने दम पर मैं अपना कार्य करना चाहता हूँ, अपने भरोसे, क्योंकि परमेश्वर तू मेरा सहायक है और तू मेरी रक्षा करने वाला है, तू मेरा खुदा है, तो आज मुझे मेरे जीवन में बहुत सारी ब्लेसिंग देगा। जिस तरीके से राजा हिजकिय्याह के जीवन में परमेश्वर ने उसे बहुत सालों का, वर्षों का जीवन दिया जो मरने पर था। जिस तरीके से लाजर को परमेश्वर ने जिंदा किया, जिस तरीके से मरे हुए व्यक्तियों को परमेश्वर ने जिंदा किया, बहुत सारी बीमारियों को, बहुत सारी समस्याओं को जो काम नहीं बनते थे, जिस तरीके से आपने देखा होगा बाइबल में लिखा हुआ है, परमेश्वर वचन कहता है वहाँ पर मछली पकड़ने के लिए जाता है और उसको मछली नहीं मिलती, लेकिन यीशु मसीह जानता है कि मछलियाँ कहाँ पर हैं। प्रभु यीशु मसीह ने कहा और थोड़ा गहराई की ओर जा और वहाँ पे जाल डाल। जब वहाँ पे डाल, जाल डाला जाता है तो बहुत सारी मछलियाँ मिलती हैं। तो हम कहीं ना कहीं अपने जीवन में पीछे होते हैं थोड़ा सा। यदि हम 90% काम कर लेते हैं, 99%, यदि 1% हम छोड़ देते हैं तो वहाँ से हम निराश हो जाते हैं। हमें 100% पूरा करना है। हमें जो परमेश्वर का वचन कहता है उसके आधार पे हमें पूरा का पूरा काम करना है और हमें भरोसा रखना है कि परमेश्वर हमारी मदद करेगा और हमारी सहायता करेगा। किसी चीज़ में हमें डरना नहीं है, भयभीत नहीं होना है। जिस तरीके से पतरस के जीवन में बहुत सारी समस्याएं आईं, बहुत सारी दुख आईं, लेकिन प्रभु यीशु के वचन के ऊपर उसने थोड़ा सा संदेह किया, इसीलिए वो डूब गया था पानी में। तो ये चीज़ें आज हमें नहीं देखना है। हमें यदि कोई काम करते हैं तो उसमें हमें 100% देना है।
यदि निन्यानवे परसेंट हम नाइन्टी नाइन परसेंट यदि पहुंच जाते हैं और ऊब जाते हैं कि अब मेरे जीवन में नहीं हो सकता है, एक परसेंट आपके जीवन में बचता है, वो चीज़ को, वो समय को देखिए, बहुत ज़रूरी है। क्योंकि एक परसेंट की वजह से हमारा नाइन्टी नाइन परसेंट किया हुआ काम क्या होगा, खराब हो सकता है। जो काम हम पहुंच गए थे परिणाम तक, लेकिन उसके लिए हमने अपना हार मान लिया, अपने ओर से हमने उस चीज़ को खो दिया, क्योंकि हम उतना मेहनत नहीं कर पाए। हमें वहाँ पे धैर्य और विश्वास भी रखना है। यदि आज हमारे जीवन में पेशेंस है इस सुंदर सुबह के लिए, परमेश्वर आपको बहुत ज़्यादा ब्लेसिंग करेगा, आपको आशीष देगा, आपके घर में हर एक एक घटी और कमी को पूरा करेगा। यकीनन खुदा के वचन पे हमें विश्वास रखना और भरोसा रखना, तो परमेश्वर हमारी सहायता करता है और मदद करता है। हालेलुया। हो in the name of Jesus, Yeshu Masih के नाम से इस सुंदर समय के लिए प्रार्थना करते हैं, विनती करते हैं, दुआ करते हैं। पिता, आज जितने हताश हैं, आज जितने मेरे मसीह भाई बहन निराश अपने जीवन को लेकर के, इस समय जो परेशानियां में हैं, बहुत सारी समस्याएं आज इनके जीवन में yeshu मसीह के नाम से हम दुआ करते हैं, प्रार्थना करते हैं कि हर एक एक मसीह भाई बहन को चंगा कर पिता yeshu मसीह के नाम से। आज जितने विश्वास करते हैं उनके जीवन में हर एक चीज़ को पिता परमेश्वर उसे ज्ञान और बुद्धि और समझ के द्वारा स्थिर कर। आज जितने रोग आज उनके घर में हैं, आज जो परेशान है, हताश है, निराश है, उनके जीवन की हर प्रकार की जो समस्याएं yeshu मसीह के नाम से हम आज्ञा देते हैं कि हर प्रकार की दुष्ट आत्मा और गंदी आत्माएं इनके घर से निकले पिता। इसके लिए हम प्रार्थना करते हैं, दुआ करते हैं in the name of Jesus, Yeshu Masih के नाम से हम दुआ करते हैं पिता परमेश्वर कि आज जितने विश्वास के द्वारा आपकी प्रार्थना को सुनते हैं, रिसीव करते हैं, आज उनके घरों में हर तरीके से बरकत और आशीष देने वाले हैं, आज उनके जीवन की देख रेख करने वाले हैं, आज उनके कामों में मदद करने वाले हैं, आज जिनके पास नौकरी नहीं है, आज जिनके पास काम नहीं yeshu मसीह के नाम से आज वो सब कुछ पूरा होने पाए। इसलिए हम आज्ञा देते हैं, दुआ देते हैं yeshu मसीह के नाम से। आज हम प्रार्थना करते हैं, विनती करते हैं कि आज जो हर बीमार व्यक्ति है yeshu मसीह के नाम से, उनकी बीमारियों को आप जड़ से खत्म करें yeshu मसीह के नाम से। In the name of Jesus, Yeshu Masih के नाम से रिसीव करते हैं, रिसीव करते हैं yeshu मसीह के नाम से। आज जो विश्वास करते हैं और धैर्य रखते हैं, विश्वास आज उनके जीवन में है कि परमेश्वर मेरे जीवन में काम करेगा। आज जिनके बच्चों के मन में अनेक प्रकार की बुराइयां आ चुकी हैं, अनेक प्रकार की समस्याएं आ चुकी हैं, अनेक प्रकार के दुख आ चुके हैं, अनेक प्रकार की चीजें उनके मन में आ चुकी है, yeshu मसीह के नाम से आज्ञा देते हैं कि वो हर प्रकार की दुष्ट आत्मा और गंदी आत्मा इनके जीवन में सर से लेकर के पैर तक तमाम और दुख दर्द भरे अंगों को yeshu मसीह के नाम से, उसके पवित्र लहू के नाम से जला दीजिए yeshu मसीह के नाम से। In the name of Jesus, in the name of Jesus, Yeshu Masih के नाम से इसी वक्त वो हर प्रकार की दुष्ट आत्मा और गंदी आत्माएं उनके जीवन से निकल जाए yeshu मसीह के नाम से। इसलिए हम प्रार्थना करते हैं, विनती करते हैं, दुआ करते हैं yeshu मसीह के नाम से। हम जानते हैं कि yeshu मसीह ने अनेक प्रकार के रोगियों को ठीक किया था। हम ये भी जानते हैं पिता परमेश्वर ने हर प्रकार के लकवे के रोगी को ठीक किया था। आज जो दुखी थे, आज जो परेशान हैं और जो पति और पत्नी के बीच में आज जो लड़ाई है, झगड़े हैं, आज उनके जीवन से वो हर प्रकार की बीमारियां, हर प्रकार की समस्याएं yeshu मसीह के नाम से वो सब कुछ दूर होने पाए।
आज जिनको आंखों में परेशानियां हैं, आज जिनके घर में जो विकलांग लोग yeshu मसीह के नाम से आज जो चंगे नहीं हो पा रहे हैं, आज उनके जीवन में पिता आशीष दे, उन्हें बरकत दे, उन्हें हर प्रकार की घड़ी में जो आज वो दुखित हैं, उनका मन उदास है, हताश है, निराश है, आज उनके हर एक चीज़ों में परमेश्वर उन्हें बहुत सारी आशीष दे। आज वो अपने कामों में बरकत पाना चाहते हैं, आशीष पाना चाहते हैं। जितने लोग आज आशीष पाना चाहते हैं, बरकत पाना चाहते हैं, अपनी नौकरी में बढ़ोतरी पाना चाहते हैं, और जिनको जॉब नहीं है पिता परमेश्वर, आज जिनके घर में जो आंसू बहते हैं, आज जो अभी रो रहे हैं पिता परमेश्वर अपने दुख की बातों को लेकर के, जो उन्होंने पाप किया yeshu मसीह के नाम से, आज वो सब कुछ स्वीकार करते हैं कि पिता आज हमारे जीवन में जो भी हमने पाप किया है उसे हम मानते हैं परमेश्वर yeshu मसीह के नाम से हमारे जीवन की हर प्रकार की जो समस्याएं हैं, जो कार्य बंद पड़े हैं, आज जिनके घर में बड़ी बड़ी समस्याएं हैं, बड़ी बड़ी दिक्कतें yeshu मसीह के नाम से, आज जिनके शादी संबंध नहीं हो पा रहे हैं yeshu मसीह के नाम से, और जिनके घर में आज बहुत बड़ी समस्याएं yeshu मसीह के नाम से, आज जिनके शादी नहीं हो पा रही yeshu मसीह के नाम से, उनके लिए ब्लेसिंग के, उन्हें ब्लेस करे, उन्हें आशीष दें, उन्हें हर प्रकार की समस्याओं से निकाले पिता परमेश्वर। जो भी मेरे भाई हैं, मेरे बहन हैं yeshu मसीह के नाम से, जितने लोग कमेंट के माध्यम से बताते हैं पिता, उसके लिए हम सब के लिए दुआ करते हैं, विनती करते हैं, प्रार्थना करते हैं। आज बहुत सारी समस्याएं हैं, बहुत सारे दुख हैं, बहुत सारी चिंताएं हैं, बहुत सारी बातें आज उनके मन में हैं। आज आपको डरना नहीं है, आज आपको बिल्कुल भी घबराना नहीं है, क्योंकि परमेश्वर आपकी मदद करेगा, आपकी सहायता करेगा, आपकी हर एक चीजों में परमेश्वर आपको बरकत देगा। Hallelujah, hallelujah, in the name of Jesus. yeshu मसीह के नाम से इसी वक्त, इसी वक्त अपने हाथों को उठाइए, उठाइए और परमेश्वर की महिमा करिए और धन्यवाद करिए कि परमेश्वर हम आज आपकी महिमा करते हैं। जब आपने yeshu मसीह को आपने देखा होगा, अंधों को ठीक किया, लंगड़ों को ठीक किया, गूंगों को ठीक किया, टुंडों को ठीक किया, बहुत सारे बीमार लोगों को ठीक किया, यहाँ तक कि मुर्दों को भी जिंदा किया, यहाँ तक कि जो भी किसी प्रकार की समस्याएं थी, आज परमेश्वर yeshu मसीह के नाम से आपके जीवन से भी निकलेगी। आज वो आप आज हताश हैं, निराश हैं, बहुत सारी चीजों को लेकर के बहुत सारे झगड़े हैं, आपके बहुत ज्यादा कोर्ट में मामला चल रहा है, आपके ऊपर केस हो चुका है, वो सब रद्द होने जा रही है yeshu मसीह के नाम से। In the name of Jesus, yeshu मसीह के नाम से आज जिनकी नौकरी की तलाश है, आज जितने लोग पेपर वर्क कर रहे हैं, आज जितने लोग पढ़ाई कर रहे हैं, या फिर जो भी किसी प्रकार की समस्याओं में हैं, सबके लिए दुआ करते हैं, प्रार्थना करते हैं। हालेलुया, धन्यवाद yeshu, धन्यवाद yeshu, प्रभु आपकी स्तुति हो। In the name of Jesus, yeshu मसीह के नाम से सर्वशक्तिमान परमेश्वर प्रिय अपना हाथ तमाम मसीह भाई बहनों को ऊपर रखें पिता परमेश्वर, वो रिसीव करते हैं, रिसीव करते हैं in the name Jesus, in the name of Jesus. yeshu मसीह के नाम से आपने हर एक मसीह भाई बहनों को चंगा किया है, आपने ठीक किया है, उसके लिए हम धन्यवाद करते हैं, आपकी प्रशंसा करते हैं, आपकी महिमा करते हैं yeshu मसीह के नाम से पिता परमेश्वर। हालेलुया, रिसीव करिए, रिसीव करिए in the name of Jesus. yeshu मसीह के नाम से आज वो हर प्रकार की समस्याएं, बीमारियां, दुख, अनेक प्रकार की घबराहट, अनेक प्रकार की चिंताएं, जो हार्ट के प्रॉब्लम हो चुके हैं, कैंसर की बीमारी है, अनेक प्रकार की जो समस्याएं हैं, आज हाथों में दर्द है, पैरों में दर्द है, घुटनों में दर्द है, अनेक प्रकार की समस्याएं हैं, अनेक प्रकार की बीमारियां हैं, yeshu मसीह के नाम से आज्ञा दीजिए, आज्ञा दीजिए, इसी वक्त आज्ञा दीजिए, आपके जीवन से निकल जाएगी Yeshu मसीह का। निकल, बोलिए कि मेरे जीवन से ये बीमारी है, ये दुख है, ये संकट है, Yeshu मसीह के नाम से मैं आज्ञा देती हूँ या देता हूँ Yeshu मसीह के नाम से निकल मेरे घर से। मेरे घर में जो भी दुष्ट आत्माएं, गंदी आत्माएं काम कर रही हैं, या मेरे पति के जीवन में, या मेरे पत्नी के जीवन में, या मेरे घर में पैसे की दिक्कत है, बहुत ज़्यादा समस्याएं हैं, आज मेरे बच्चे अच्छे से नहीं पढ़ पा रहे हैं या उनका मन नहीं लगता है, आज वो हर एक चीज़ के लिए आप आज्ञा दीजिए Yeshu मसीह के नाम से, वो सब कुछ ठीक होगा Yeshu मसीह के नाम से। विश्वास करिए, रिसीव करिए, रिसीव करिए Yeshu मसीह के नाम से, in the name of Jesus, Yeshu Masih के नाम से। इसी वक्त वो हर प्रकार की दुष्ट आत्मा और गंदी आत्माएं जो इनके घरों में वास करती है, इनके मनों में वास करती है, इनके कामों में आज वो दखल अंदाजी करती है, Yeshu मसीह के नाम से आज्ञा देते Yeshu मसीह के नाम से, पवित्र लहू के नाम से पिता परमेश्वर, आमीन। मेरे प्रिय भाई बहनों, विश्वास रखिए और भरोसा रखिए, आपके जीवन में हर प्रकार की समस्याएं, हर प्रकार की चिंताएं, सब कुछ दूर होगा। धैर्य रखना, विश्वास रखना और ज़्यादा से ज़्यादा आप प्रार्थना करें, सुबह शाम प्रार्थना करें, ताकि परमेश्वर आपके जीवन में आपको बहुत सारी आशीष दे सके। मेरे बहुत सारे मसीह भाई बहनों का धन्यवाद करना चाहूँगा जो हमारी आर्थिक मदद करते हैं, सहायता करते हैं और प्रार्थना करते हैं और वीडियो को शेयर करते हैं। और यदि आप दान देना चाहते हैं तो आप दे दिए गए स्क्रीन नंबर पर आप भेज सकते हैं, आप क्यू आर कोड के माध्यम से या फिर अकाउंट, अकाउंट नंबर के माध्यम से आप भेज सकते हैं। परमेश्वर उसमें आपको बहुत सारी बरकत और बहुत सारी आशीष देगा। आमीन।